नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों मित्रों साथियों, जीवन के इस गणित को नजदीक से समझना होगा। बिना समझे बिना जाने जीवन समझ में नहीं आएगा। और जीवन का ये गणित ये कहता है कि जब तक हमारे शरीर के भीत में, भीतर में श्वास मौजूद है तब तक ही हम उस परमानंद परम सुख शांति के साथ रह सकते हैं, अनुभव कर सकते हैं। और श्वास है तभी शरीर है, और श्वास नहीं है तो शरीर भी नहीं रहेगा। उस मिलन का अनुभव करो, और ये ऐसा अनुभव है जो सारे अनुभवों से भिन्न है। श्वासों के अनुभव के साथ जुड़ने से जीवन समझ में आता है साथियों। नमो नारायण। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, बात करते हैं 16 मई 2023 के राशिफल और पंचांग की। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष की द्वादशी, विक्रम संवत 2080, ज्येष्ठ मास की दो प्रविष्टि, शक संवत 1945 वैशाख 26, तद अनुसार मंगलवार 16 मई 2023। सूर्यकालीन तिथि द्वादशी है। तिथि का जो समाप्ति काल है वो रात्रि ग्यारह बजकर छत्तीस मिनट, अगली तिथि त्रयोदशी होगी। सूर्यकालीन योग प्रीति योग है। योग का जो समाप्ति काल है वो शाम ग्यारह बजकर सोलह मिनट, अगला योग आयुष्मान होगा। सूर्यकालीन करण कौलव करण है। करण का समाप्ति काल है दोपहर बारह बजकर सत्रह मिनट, अगला करण तैतिल होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र उत्तर भाद्रपद नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी शनिदेव। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट, अगला नक्षत्र रेवती और नक्षत्र स्वामी बुधदेव है। यानी शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्रों में चंद्रदेव का संचरण है और चंद्रदेव मीन राशि में है। प्रातःकालीन ग्रह योगा योग, प्रातःकालीन लगन वृषभ लगन, लगन में सूर्यदेव, वृषभ राशि में सूर्य है, मीन राशि में चंद्रदेव, मिथुन राशि में शुक्रदेव, कर्क राशि में मंगलदेव, मेष राशि में बुधदेव, बृहस्पति देव और राहुदेव, कुंभ राशि में शनिदेव, तुला राशि में केतुदेव। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 16 मई 2023 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक, अवधि पचपन मिनट। और ये पचपन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना हो उसे अभिजीत मुहूर्त में करें। और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। आज का लाभ का चौगड़िया सुबह दस बजकर छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट, अमृत का चौगड़िया दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट से लेकर दोपहर दो बजे तक, और शुभ का चौगड़िया दोपहर तीन बजकर इकतालीस मिनट से लेकर शाम पांच बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो दोपहर तीन बजे से लेकर साढ़े चार बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया है। ये मेरी सलाह है, मानो न मानो आपकी मर्जी है। उत्तर दिशा की यात्रा का संकेत नजर आ रहा है। उत्तर दिशा में यात्रा करने से पूर्व गुड़ का सेवन करके यात्रा में जाएंगे तो यात्रा में कष्ट कम आएगा। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि 8 बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह 9 बजे से लेकर शाम 8 बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, 16 मई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। 16 मई आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो आज प्रातःकाल नित्य कर्म से निरोध स्नान उपरांत श्रद्धानुसार कच्चा दूध गरीब निर्धन 9 वर्ष की कम आयु की कन्याओं को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। इससे आपके कष्ट मिटेंगे और आपकी परेशानियों का निवारण होगा। आप चाहते हो कि पूरा साल खुशियों से भरा रहे, मंगलवार के दिन कंजकों को, जिनकी उम्र 9 वर्ष से कम उम्र की कन्याओं को दूध का दान देना उत्तम रहेगा। नमो नारायण। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, आपकी जन्म कुंडली में जन्मकालीन मंगल देव प्रतिकूल अवस्था में विराजमान है, यानी नीच अवस्था में कर्क राशि के बैठे हुए हैं। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में अनावश्यक परेशानियों का सामना करना पड़ रहा हो तो बहुत सुंदर उपाय है और ये उपाय आपके जीवन के सारे कष्ट मिटा दे। मंगलवार के दिन सूर्य उदय से पूर्व यानी ब्रह्म मुहूर्त में श्रद्धापूर्वक नहा धोकर हनुमान जी का पूजन करें, धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। 1.25 किलो या 8.25 किलो गुड़ किसी पात्र में हनुमान जी के सामने भोग लगाकर रख दीजिए। शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए। हनुमान अष्टक के 8 पाठ करने के उपरांत ये गुड़ गौशाला में दान दे दीजिएगा। कष्ट, परेशानियां, दुखों से छुटकारा मिल जाएगा, दुर्घटनाओं से पीछा छूटेगा। नमस्कार। बात करते हैं आपकी राशिफल की। ये जो राशिफल है आपकी चंद्र राशि आपके नाम राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए और बच्चों के लिए। और सबसे पहले मेष राशि, चंद्रदेव 12वें भाव में संचरण करे और 12वें भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्रों में संचरण करे। ग्रहगोचर प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे रहा है। आज विवादित सौदों में पूंजी निवेश नहीं करें, व्यवसाय विस्तार से बचे और कार्य और व्यवसाय में संघर्ष है, परेशानी है, उठापटक है, तनाव है, धैर्य और संयम का परिचय दे। आज आय के साधनों में बाधा आएगी, सरकारी कार्य में परेशानी है, भाई बंधुओं से मनमुटाव है और यात्रा में प्रतिकूलता का संकेत नजर आ रहा है, लापरवाही ना करें। युवा और विद्यार्थियों को वाणी पर संयम रखना बहुत जरूरी, अन्यथा काम बिगड़ जाएगा, चाहे वो शिक्षा हो, चाहे कामकाज हो, चाहे नौकरी हो। बहुत जरूरी है। कोई भी गुप्त कार्य आपको नुकसान दे सकता है, इसे बचना चाहिए। असंवैधानिक चीजें आपको परेशानी में डाल देगी। क्या करें? अपने जीवन साथी, अपने परिवार और अपने बड़ों की बात को आज थोड़ा सा महत्व दीजिए। क्या ना करें, आज नवीन कार्य आरंभ ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग सुनहरा, भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है मेष राशि वालों। श्रद्धा अनुसार साबुत लाल और मसूर सफाई कर्मचारी किसी महिला को दान में देना उत्तम उपाय रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृषभ राशि, ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव और ग्यारहवें भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय उत्तम है। आपका काम करने की शैली, आपकी वाणी, आपकी युक्ति, आपकी इच्छा शक्ति से कार्य बनेंगे और विशेष कार्यों की सिद्धि से घर और परिवार का वातावरण खुशियों से भरा रहेगा। मित्रों और मित्रों और प्रियजनों से मिलने का अवसर प्राप्त होगा, सुख के साधन बढ़ेंगे, घूमने फिरने और मनोविनोद के अवसर प्राप्त होंगे। ग्रह गोचर उत्तम फलों का संकेत दे रहे हैं। यदि आप नौकरी में हैं, व्यवसाय करते हैं, आप पढ़ाई के क्षेत्र में मेहनत कर रहे हैं, अच्छे अवसर मिलेंगे, लाभ मिलेगा, सफलता मिलेगी और उत्तम फलों की प्राप्ति भी होगी। क्या करें? शुभ और मांगलिक कार्य संपन्न करने में परिवार का साथ दें। क्या ना करें? कार्य क्षेत्र में लापरवाही ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत वृषभ राशि हो। सदाना धुली अरहर की दाल यानी तुअर की दाल या अरहर की दाल श्रद्धानुसार गरीब जरूरतमंद महिला को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं मिथुन राशि, दसम भाव में चंद्रदेव और दसम भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्र में संचरण करें, सितारों की चाल अनुकूल है, शुभ फलों का सिलसिला जारी रहेगा, महत्वपूर्ण कार्य संपन्न होंगे, कार्यस्थल आपका वर्चस्व बनेगा, कामकाज में नौकरी में अच्छे अवसर मिलेंगे, राजनीतिक मित्रों के सहयोग से कामकाज, कारोबार, नौकरी, सामाजिक और व्यावसायिक उन्नति का मार्ग प्रशस्त होगा और धन लाभ होने से सुख के साधनों में वृद्धि होगी। शिक्षा के दृष्टिकोण से विद्यार्थियों के लिए उत्तम फलों का संकेत नजर आ रहा है। युवा आप नौकरी कर रहे हैं या आपका अपना काम है तो मनोनुकूल सफलता, मनोनुकूल प्रमोशन और परिवर्तन की संभावना भी है। नवीन कार्य में पूंजी निवेश करना आज आपके लिए उत्तम रहेगा। क्या करें? कार्य क्षेत्र पर अपने अधिकार का प्रयोग करें। क्या ना करें? बेवजह किसी से शत्रुता ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। श्रद्धानुसार साबुत मूंग आज किसी गरीब निर्धन व्यक्ति को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, नवम भाव में चंद्रदेव और नवम भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्र में संचलन करें। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज, परिवार में संतुलन बनेगा। बुजुर्गों की सलाह और बुजुर्गों का सहयोग परेशानियों से मुक्ति दिलाएगा। आर्थिक स्थिति ठीक रहेगी। अत्यधिक परिश्रम, संघर्ष, परिश्रम का फल बहुत मीठा रहेगा। थोड़ा सा वाणी पर संयम रखें, स्वजनों का सहयोग करें और अपनों को साथ लेके चले तो पूरा दिन खुशियों से बीतेगा। और आज अध्यात्म रुझान अच्छा रहेगा, संत सानिध्य का मौका मिलेगा, सत्संग का लाभ मिलेगा और सकारात्मक सोच भी रहेगी। अब युवा है और तकनीकी क्षेत्र में या खेल के मैदान में या फिल्म इंडस्ट्री में है, उत्तम अवसर का संकेत है। आप विद्यार्थी हैं और उच्च शिक्षा में अध्ययनरत है तो अपनी क्षमता दिखाने का अवसर मिलेगा। आज, आज युवा सामाजिक सेवाओं में भी शामिल होंगे। क्या करें? भाई बंधुओं की मदद करें। क्या ना करें? अत्यधिक कार्यभार अपने ऊपर ना लें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है कर्क राशि वालों। श्रद्धानुसार चावल नौ वर्ष की कम आयु की कन्याओं को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं सिंह राशि। अष्टम भाव में चंद्रदेव और अष्टम भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्र में संचरण करें। ग्रहगोचर प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। आज अपनों का साथ नहीं मिलेगा। समय उठापटक का संकेत दे रहा है, चाहे वो कामकाज हो, चाहे कारोबार हो, चाहे नौकरी हो। अनावश्यक वाद विवाद से दूर नहीं रहे तो मोटी परेशानी हो, तर्क वितर्क से बचना होगा। स्वार्थी और चापलूस मित्रों से दूरी बहुत जरूरी है। साझेदारी के कार्य में मनमुटाव है, कार्य में बाधा है, सरकारी मामलों में परेशानी है, ससुराल पक्ष से अनबन की संभावना नजर आ रही है। अकारण क्रोध आपको मुसीबत में डाल सकता है और धन का अपव्यय भी है। लापरवाही नहीं करें, सावधानी से काम करें। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। युवा और विद्यार्थियों कार्य और शिक्षा के क्षेत्र में, नौकरी और शिक्षा के क्षेत्र में लापरवाही नुकसान का कारण बनेगी और लापरवाही के कारण असफलता का सामना करना पड़ सकता है। आज थाली में परोसकर कुछ नहीं मिलेगा, कुछ भी प्राप्त के लिए कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम, संघर्ष करना पड़ेगा। क्या करें? कार्य क्षेत्र में सतर्क रहें। क्या ना करें? परिश्रम करने से ना घबराए। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गोल्डन। भाग्य आपके पक्ष में पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत है। श्रद्धानुसार गेहूं जरूरतमंद किसी व्यक्ति को दान में देना अति उत्तम रहेगी जो बहुत गरीब है। नमन है। और बात करते हैं कन्या राशि। सप्तम भाव में चंद्रदेव और सप्तम भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय उत्तम है। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में संतुलन बनेगा। कार्यस्थल पर परिवर्तन मनोनुकूल रहेगा। उन्नति के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। अपनों का सहयोग और उच्च आकांक्षाओं की पूर्ति होगी और मनोबल मजबूत रहेगा। स्वास्थ्य उत्तम और मन में प्रसन्नता रहेगी। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा। दाम्पत्य सुख में वृद्धि होगी और दाम्पत्य संबंधों की कड़वाहट से मुक्ति मिलेगी। पारिवारिक अनुकूलता और एकता बढ़ेगी। व्यवसाय में लाभ होगा। नौकरी में अच्छे अवसर मिलेंगे। मनोरंजन के साधन उपलब्ध होंगे और मनोकामना जरूर पूरी होगी। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए भी आज का दिन बड़ा शुभ और लाभ का संकेत दे रहा है। क्या करें? कार्य संपादन में थोड़ा सा धैर्य का परिचय दें। क्या ना करें? कोई भी कार्य अधूरा ना छोड़े। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है कन्या राशि वालों। साबुत मूंग, श्रद्धानुसार साबुत मूंग या फिर पालक या हरा चारा गौशाला में दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमूना बात करते हैं तुला राशि। छठे भाव में चंद्रदेव और छठे भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्र में संचरण करें, ग्रह गोचर शुभ है। परिश्रम, परिश्रम द्वारा किए गए कार्यों में शुभ परिणाम प्राप्त होंगे। जॉब संबंधी परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नए जॉब की प्राप्ति का प्रबल संकेत, कानूनी मसलों में राहत मिलेगी और कर्जे से मुक्ति का संकेत नजर आ रहा है। आज कामकाज के अच्छे परिणाम मिलेंगे। परिवार में एकता रहेगी, खुशी का वातावरण रहेगा, कारोबार में सफलता मिलेगी और ऋण और रोग से भी छुटकारा मिलेगा। आप बाहर अध्ययन कर रहे हैं, शुभ समाचारों का संकेत नजर आ रहा है। आप युवा हैं तो अच्छे रोजगार मिलेंगे और शिक्षा के क्षेत्र में भी अच्छे अवसर मिलेंगे। क्या करें? अवरुद्ध कार्यों को संपन्न करने का प्रयास करें। क्या ना करें? गैर कानूनी ढंग से कोई कार्य ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है तुला राशि वालों।
श्रद्धानुसार चावल जो जो अपने घर में पकाएंगे, कच्चे चावल को पकाइए अपने घर में, श्रद्धानुसार चावल, घी, शक्कर, बूरा गरीब निर्धन व्यक्ति को अपने हाथ से भोजन कराना उत्तम उपाय है आज का। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव और पंचम भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्र में संचरण करें, परिस्थिति में सुधार होगा, रुके हुए काम बनेंगे, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे। फिल्म इंडस्ट्री, लेखन, कला, मीडिया, ज्योतिष, टूरिज्म, ट्रांसपोर्ट, ज्वेलरी के क्षेत्र में आज उत्तम अवसर का संकेत नजर आता है, वो जॉब हो चाहे नौकरी। आय के साधन अच्छे रहेंगे, यात्रा लाभप्रद रहेगी, पारिवारिक और सामाजिक कार्य करने का पूर्ण अवसर मिलेगा और उसमें आपको सफलता भी मिलेगी। आप युवा और विद्यार्थी हैं, अपने लक्ष्य के प्रति सजग रहने से सफलता में चार चांद लगेंगे। अनुकूल परिणाम प्राप्त, चाहे शिक्षा हो चाहे कैरियर या कामकाज, हर क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी, आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, माता पिता और परिजनों का पूर्ण सहयोग मिलेगा। क्या करें, किसी से किसी चीज का वचन दिया तो उस वचन को पूरा करें, क्या ना करें, कार्यक्षेत्र में किसी तरह की लापरवाही ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग मैरून, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत वृश्चिक राशि वालों। श्रद्धानुसार गुड़ गाय को अपने हाथ से खिलाना उत्तम उपाय है आज का। नमन। और बात करते हैं धनुराशि, चतुर्थ भाव में चंद्रदेव और चतुर्थ भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्र में संचरण करें। सितारों की चाल प्रतिकूलता का संकेत दे रही, परेशानी का संकेत दे रही, कष्ट का संकेत दे रही, स्वास्थ्य प्रभावित होगा। घर परिवार में कलह की प्रबल संभावना, पारिवारिक सदस्यों के साथ मन मुटाव और वाद विवाद की वजह से कामकाज, कारोबार, नौकरी पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, इसे बचना बहुत जरूरी। चिकित्सा पर जन धन खर्च है, कलह की प्रबल संभावना है, पूंजी निवेश में जल्दबाजी हानि का संकेत दे रही और भोग विलास की प्रवृत्ति बढ़ेगी और कर्जा बढ़ सकता है, धन का अपव्यय हो सकता है। डरा नहीं रहा हूं, प्रिवेंशन बेटर देन क्या। आज युवाओं को अनावश्यक परेशानी का सामना करना पड़ेगा। शिक्षा के क्षेत्र में उठापटक है, कामकाज, कारोबार, नौकरी में भी आज परेशानी का संकेत नजर आ रहा है। क्या करें, जरूरतमंदों की मदद करिएगा, ईश्वर आपकी मदद करेंगे। क्या ना करें, कारोबारी सौदा आज ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पक्ष में पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत है धनुराशि वालों। श्रद्धानुसार साबुत हल्दी गरीब को दान में देना अति, अति उत्तम उपाय है। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, तीसरे भाव में चंद्रदेव और तीसरे भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्र में संचरण के समय अनुकूल है, लाभदायक है, सफलता का संकेत दे रहा है। नए कार्यों को शुरू करने का अवसर मिलेगा, स्वजनों का सहयोग प्रसन्नता देगा, किसी मांगलिक कार्य का संपन्न होने का संकेत है और आर्थिक उन्नति से मान सम्मान बढ़ेगा और शासन और पराक्रम में वृद्धि वृद्धि होगी, व्यापार बढ़ेगा, छोटे भाई बहनों को सफलता मिलेगी और छोटे भाई बहन अनुकूल होने की वजह से परिवार में एक समन्वय बना रहेगा। आप विद्यार्थी और युवा है, कैरियर, कामकाज, कारोबार, शिक्षा के क्षेत्र में प्रयास पूर्ण सफल होंगे। यदि आप नौकरी में तो कार्यस्थल पर आपका वर्चस्व बढ़ेगा, किए गए कार्यों का परिणाम मनोनुकूल रहेगा। आर्थिक तौर पर भी आज, आज अवस्था अच्छी रहेगी और शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। क्या करें, विचारों की अनुकूलता बना के रखें। क्या ना करें, व्यर्थ के मनोरंजन और व्यर्थ के कार्य में समय और धन का नुकसान ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग ग्रे, भाग्य आपके पास पचासी परसेंट लाभ का संकेत है मकर राशि वालों। श्रद्धानुसार उड़द गौशाला में दान देना उत्तम उपाय है आज का। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि, दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्र में संचरण करें। गोचर थोड़ा सा मध्यम है, भावनाओं में बहकर निर्णय नहीं ले, पारिवारिक रिश्तों की कदर करें, आलस्य और प्रमाद को अपने ऊपर हावी नहीं होने दें। यदि परिवार आपके साथ है और वाणी में मिठास है तो कार्य क्षेत्र में संपूर्ण जिम्मेदारी को पूरा करेंगे और आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा और नौकरी में अच्छे अवसर मिलेंगे। लेकिन संयम और धैर्य का परिचय चाहिए। विद्यार्थियों और युवाओं को कैरियर, कामकाज, कारोबार, शिक्षा के क्षेत्र में कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम और संघर्ष करना पड़ेगा। आत्मविश्वास को मजबूत रखना पड़ेगा। शिक्षा के क्षेत्र में मनचाहे परिणाम के लिए मेहनत का संकेत है, थाली में परोसकर कुछ नहीं मिलेगा। आर्थिक पक्ष सुदृढ़ है, पारिवारिक जिम्मेदारी पूरी हो और कैरियर और कारोबार में सफलता मिले। आज खाली मेहनत करें, एक ही मूल मंत्र है मेहनत और परिश्रम। क्या करें? आय और व्यय को संतुलन बनाकर चले। क्या ना करें? पारिवारिक मतभेद न पनपने दें। शुभ गाढ़, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। श्रद्धानुसार देसी चने गौशाला में दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। लगन भाव में चंद्रदेव और लगन भाव में चंद्रदेव, शनिदेव और बुधदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय उत्तम। मित्रों और अपनों का आश्वासन प्राप्त होगा और अपनों के सहयोग से कामकाज कारोबार में उत्तम स्थिति रहेगी। बेरोजगारी से पीछे छूटेगा, रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे, आत्मबल बढ़ेगा, मनोआवश्यकताओं की पूर्ति होगी और कर्तव्य को आप अपने कर्तव्य को पूरा करने का आपको अवसर भी मिलेगा और आप उसे पूरा भी करेंगे और यात्रा बड़ी सुखद रहेगी। युवाओं के लिए आज का दिन बड़ा सुखद और अनुकूल है। कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में अच्छे लाभ मिलेंगे, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। आप अपने को टाइम देंगे, स्व अवलोकन करेंगे और इससे आपकी क्वालिटी, कार्य की क्वालिटी में बढ़ोतरी होगी और जिससे आपको लाभ मिलेगा। क्या करें? पारिवारिक जीवन को अनुकूल बनाने का प्रयास करें। क्या ना करें? सामाजिक कार्य को अनदेखा ना करें। शुभ रंग नौ, शुभ रंग बैंगनी। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है मीन राशि वालों। श्रद्धानुसार चने की दाल गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को देना बड़ा शुभ रहेगा आज। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आंकलन में रहता। मित्रों, साथियों, न भय, न भ्रम, न भ्रांति, न विवाद, न तर्क, शकन उपनयन अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। मित्रों, साथियों, ये आंकलन था मेरा, दबाव नहीं। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है, धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं, और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।